असलाम आलेकुम टास्टू, how are you all? I hope you all are fine and safe at your home. Now open your SST books, open page number 5, now open your chapter of village. सबसे पहले हम village को describe करेंगे, village होता क्या है? Village कहते हैं हम गाओं को, जहां छोटी भर होते हैं, building sign होती है. Village और city, city कहते हैं शहर को, village कहते हैं गाओं को. अगर हम difference करें, फर्क पैदा करें village में और गाओं में, village में और city में, तो गाओं और शहर में क्या फर्क होता है? ठीक है, गाओं और शहर में क्या फर्क होता है, कि गाओं में चोटे चोटे घर मिलते हैं, जादे तर amount में हमें paper नहीं दिखते हैं, वहाँ पे छोटे घर होते हैं, बड़ी buildings नहीं होती हैं, जबके अगर हम शहर को देखें, तो वहाँ पे हमें शहर में आपको जादा schools मिलेंगे, जादा buildings मिलेंगी, और electricity मिलेगी आपको हड़ चका, जबके गाओं में गेचीज इतन हमें city में मिलती हैं, एक शहर मिलती हैं, वह हमें गाओं में कम मिलती हैं, जादा नहीं मिलती हैं, now, we start our chapter, our village, Samy lives in a village, Samy जो है वोई गाओं में रहता है, his friend Amir lives in a city, उसका दोस्त नामें रहता है, एक city में, Amir has never seen a village, Amir ने जो है वो गाओं नहीं देखा, here is a letter from Samy to Amir, telling him about his village, यहां पर हम एक letter देख रहे हैं, इस chapter में, जो Samy लिख रहा है, अपने दोस्त Amir को, और वो इस पर बता रहा है, इस chapter में, अपने कुछ गाओं के बारे में, Samy अपने गाओं के बारे में, कुछ बातीं Amir से शेयर कर रहा है, My dear Amir, मेरे प्यारे दोस्त Amir, how are you, आप कैसे हैं, you have never visited my village, आपने मेरा गाओं विजट नहीं किया, so I will tell you about it, तो इसलिए मैं अपने गाओं के कुछ बातें आपसे शेयर करता हूँ, My village is very small, मेरा गाओं होग छोटा है, it is located on the bank of a river, ये located है, ये बना हुआ है, river के किनारे, river means दरिया, ये बना हुआ है, एक दरिया के किनारे, we collect our water from that river, हम अपना पानी जो हम इस्तिमाल करते हैं, वो हम इस दरिया से हासिल करते हैं, My village is a quiet place, मेरा जो गाओं है, वो एक खामूश जगा पे बना हुआ है, जहाँ ज़्यादा शोर नहीं है, जहाँ पे ज़्यादातर people नहीं रहते हैं, not many people live here, यहाँ पे ज़्यादातर amount में लोग नहीं रहते हैं, so there are only a few houses, इसलिए कि यहाँ पे कम घर हैं, I am sending you some pictures of my village, मैं आ village are mostly farmers, मेरे गाओं के जो लोग हैं, वो ज़्यादातर farmers हैं, क्या हैं, किसान हैं, जो के खिती बाड़ी का काम करते हैं, but there are also carpenters, मगर यहाँ पे carpenters भी हैं, carpenters वो होते हैं, जो हमाँ पस लकडी का काम करते हैं, आपने मुमन देखा होगा, क्या आप स्कूल जाते हैं, तो यहाँ पे chairs होती हैं, तो वो किसे बनी हुई होती हैं, लकडी से बनी हुई होती हैं, आपके घरों में kitchen हैं, kitchen में cabinets होते हैं, तो cabinets किसे बनाए हैं, carpenters ने बनाए हैं, वो सब लकडी से बनते हैं, और जो काम लकडी से, जो चीज़े लकडी से हमें बनी बनाई हुई होती है मार्केट्स में आप जाते हैं जो चीज़े आपको बनी बनाई हुई मिलती हैं लगडी से वो कारपेंटर्स बनाते हैं ब्लेक स्मिट्स blacksmiths वो होते हैं जो coiler काद में काम करते हैं जो जो coiler, coila आप fallen की देखा होगा जो black का का रहина होता है coila ठीक है लिएप Micka that the iall is coal जिसे हम कहते हैं तो जो उसे फ्लेक स्न हम्नेकर्स पहुते हैं जो हमारे shoe बनाते ही हैं जो हम shoes पैनते है अगर अगर हमाई थे शूज बेखेर काम करते हैं। मतलब मजडूर अब आप देख देए घर बने हुए है तो किसे बनाये है इंड इसको भी थे हैं। ये शॉप कीपर्ण्यूर मोटी से बने होते हैं। हीटों से बने होते हैं आपने देखा होगा न मत्टी के घर होते हैं तो जो कच्छी मत्टी से बने होते हैं उसको यहां पर उन्हों उसने क्या का है कि यहां पर कच्छे घर बने हैं मधाउस बने हैं until recently अब तक तो there was only a boys school in our village मेरे गाउं में सिर्फ एक boys school हुआ करता था now मगर अब we also have a girls primary school हमारे पास girls primary school भी है our village now has electricity और अब हमारे गाउं के पास electricity भी है जबके पहले हमें यह facility नहीं थी पहले मेरे गाउं में electricity नहीं होगी उसके गाउं में सैमी के गाउं में लेकिन अब सैमी के गाउं में electricity भी है I hope you will visit my village one day मैं उमीद करता हूँ कि एक नाइक ज़रूर तु मेरे गाउं का विजिट करोगे मेरे गाउं आओगे with a love बहुत प्यार के साथ आपका दोस्त सैमी आप पेज नमर 7 अब आप देख सकते हैं सैमी के गाउं के कुछ पिकचर रहे हैं वो अपने दोस्त के साथ शेयर करी ए जिस पिकचर में आप देख सकते हैं कि farmer's काम के रहे हैं एक आंटी है के आंटी को देख रहे हैं वह खाना बनारी है लेकिन लकडी के चूलो पर खान बना रही है जबके city में हम gas के चूलों पर खाना बनाते हैं gas हम use करते हैं लेकिन गाउं में यह difference है एक गाउं का और एक शहर का कि गाउं के जो लोग होते हैं वो लकडी के चूलों पर खाना बनाते हैं जो कि उनके पास gas नहीं होती है तो सैमी ने जो है वो अपने गाउं की कुछ interesting pictures जो है वो अपने दोस्त के साथ share करें I hope you all understand this chapter और इस chapter को आप लोगोंने बहुत अच्छे तरीक से मज़े से समझा होगा और आपको अराम से अप गाउं का और एक शहर का difference पता लग गया है Now open page number 7, अपनी अपनी इसका आपर page number 7 open करिए इस page में हम देख सकते हैं कुछ fill in the blanks, correct words, choose the correct words जिसमें हमें options दिये हुए हैं, उस options को, correct options को हमें decide करने कि कौन सा option हमें correct लगता है उसको हम अपने blank में put करेंगे Now, the villagers collect from the water from the dash Villagers शो है, वो water कहां से correct करते थे, rivers से या farm से हमें क्या पढ़ा थे chapter Villagers शो है, वो कहां से पानी अपना, जो पानी को use करते थे, जो पानी को استعمal करते थे वो कहां से लेते थे, rivers से, दरिया से लेते थे तो हम ने आपे क्या लिख देंगे अपनी ब्लैंक में? रिवर र-i-b-e-r हम रिवर लिख देंगे आपके असानी के लिए मैंने इसलीज में लिख दिया है ब्लैंक आप लोग अपनी अपनी बुक्स में इस ब्लैंक को लिख लिजें रिवर नमबर बी डेश-people live in a village अब बताइए आप मुझे हमने चेपना में क्या पढ़ा था? कि विलिज में वो many people रहते थे और few people रहते थे आपको दो options दियो हैं many are few अब बताइए आप बहुत ज़्यादा लोग रहते थे या कम लोग रहते थे तो a few people रहते थे तो हम आप प्यू जो है वो अपनी ब्लैंक में लिख लेंगे सी में आपके पास है तब विलिच पीपल यूज डैश फॉर कोकिंग आप बताईए आप मुझे सैमी ने कुछ पिक्चर शेयर करी थी ने अपनी दोस्त के साथ उस पिक्चर में हमने देखा था एक आउंटी को तो वो आउंटी क्या करी थी खाना पका रही थी कोकिंग करी थी जैसे हम सबकी घरों में हमारी मज़स कोकिंग करती है सबकी अपने अपने करों में हम सिटी में रहते हैं हम एक शहर में रहते हैं तो हम अपने करों में कहां प तो उसमें वो आंटी किसमें बना दीकाना वो लकडी के चूली पर बना रही थी तो हम यहाँ पर लिख देंगे वोड किसे कहते हैं लकडी को इन सैंने विलेज पीपल लिव इंड ड साइमी के विलेज में पीपल कहा रहते थी बिग बिलिडिंग्स में या सिंपल मढझ रहते थी न सिंपल मढई हाउस सरी न ही लागनेव इसे गार चल्espère सब्सक्रानों अन अब एक इस अ Sting करने है मOH Chris इतनी बड़ी बड़ी बीडिंस होती है लेकिन गाओं में छोटी बीडिंस होती है ना तो हम यहां पर लिखतेंगे Simple Mud Houses I hope you all are understand मैं अमीर करती हूँ कि आपको सब को चैप्टर समझ में आया हुगा तरीके से अब आप लोग इस एक्टिविटी को अपनी बुक में कंप्रीट करिए पेज नंबर साइवन की एक्टिविटी है इसको कंप्रीट करिए थैंक यू